ये रहा मेरा टॉम, ये रहा मेरा Fish और ये रहा मेरा कढ़ाई। अब मैं Fish बनाऊंगी।
हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। एंड welcome और welcome back to my channel. तो आज मैं झटपट से बनने वाला 10 मिनट में Fish curry recipe share करने वाली हूँ। तो चलो शुरू करते हैं। पहले मैंने ऑयल को अच्छे से हीट कर लिया है। ये मस्टर्ड ऑयल मैंने यूज़ किया है, आप लोग भी करना, क्योंकि Fish में ना मस्टर्ड ऑयल का जो तड़का लगता है, ओए होए होए, अलग ही बात है। तो मैंने अच्छे से सैलो फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करना है। और थोड़ा सा मैरिनेट किया था हल्दी और नमक से, that's it. फिर इसी ऑयल में आपको काला जीरा डालना है, थोड़ा सा ही डालना क्वांटिटी के हिसाब से। फिर ये मसाला डाला, इसमें प्याज, लहसुन, टमाटर, ग्रीन चिली, थोड़ा सा ही ग्रीन चिली डालेंगे क्योंकि ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए। फिर मैंने धनिया पत्ता, कड़ी पत्ता सब कुछ डाल के मसाला का पेस्ट बना लिया था। उसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी ऐड कर लिया। फिर Fish मसाला ऐड किया है। ये मसाला मेरा सनराइज़ का मैं यूज़ कर रही हूँ, आप लोग कोई भी यूज़ कर सकते हो। फिर थोड़ा सा पानी देके इसको अच्छे से भूनना है ताकि इसका जो ऑयल है ना वो सारा निकल जाए, क्योंकि जो कच्चापन रहता है ना भाई, वो नहीं चाहिए। हाँ हाँ तो फिर इसको अच्छे से हम लोग धीमी धीमी आंच में इसको भूनेंगे, अच्छे से प्यार से भूनेंगे। फिर जब भुनना भुनना हो जाएगा, इसका जो ऑयल जब निकल जाएगा तो इसमें दे देंगे अपना सब्ज़ी। सब्ज़ी में मैं दो ही चीज़ें यूज़ करूँगी, एक पटल एक आलू। ये ना मेरा मतलब ऑल मतलब ये मेरा बहुत ही फेवरेट वाला, मतलब क्या बोलूँ मैं इसके बारे में, मतलब तारीफ़ नहीं, वर्ड नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये ढाई तीन साल से मैं खा खा के मतलब मतलब मैं क्या बोलूँ, इसको ही मैं बना बना के खाती रहती हूँ। क्योंकि मैं जब फर्स्ट टाइम कोलकाता आई थी, कॉलेज जाओ, कॉलेज से अभी आओ, घर में आके पीजी में आके कौन आपके लिए खाना परोसेगा, मम्मी तो नहीं रहती है, खुद को ही बनाना होता है भाई। जोमेटो स्विगी में ऑर्डर करने के लिए पैसा उतना होता नहीं क्योंकि बजट में हम लोग रहते हैं। तो ये खाना बनाना मैंने सीखा था, तब से मैं इसको बना रही हूँ और ये दस मिनट में बन जाता है। खाने के बाद लगता है कि कुछ अच्छा खाया, you know घर वाला वो ये नहीं रहता है कि घर में नहीं है, कुछ खाने को नहीं मिल रहा है। तो ये इसलिए मेरा बहुत ही फेवरेट है। इसमें मैंने एक गिलास वाटर ऐड किया है क्योंकि मेरा क्वांटिटी सिर्फ ज़्यादा ही नहीं है, कमी है, आप लोग बढ़ा के भी ऐड कर सकते हो। फिर इसको मैंने ऐड तो कर दिया, अब चलो Fish डाल दिया फटाफट। तो मैं इसमें हल्का हाथ से, मतलब हल्का हाथ से Fish डालेंगे। मेरे पास चार पीस है, आप लोगों के पास ज़्यादा होगा तो ज़्यादा पानी, ज़्यादा मसाला, सब कुछ क्वांटिटी के हिसाब से ही डालेगा। और हाँ, तेल भी आप लोग ज़्यादा ही डाल सकते हो, मैं थोड़ा सा हेल्दी खाना खाती हूँ तो इसलिए तेल मैंने कम डाला है। तो ये तो डाल वाल लिया। अब इसको ना अच्छे से हाई फ्लेम में दे के पाँच मिनट इसको डब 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 करके <laughs> इसको कुक करना है। तो ये जब कुक हो जाएगा, बस रेडी हो जाएगा, कुछ नहीं है। फिर मैं थोड़ा सा क्या डालूंगी इसमें, हाँ धनिया पत्ता, ये ना डाला तो क्या डाला, रेडी हो गई ना झटपट सी, दस मिनट में बन गया। खा के देखो, thanks बोलोगे, मैं बता रही हूँ। कमेंट में बोलोगे कि दीदी क्या बोली हो तुम।
बताना और ज़रूर बताना मुझे कमेंट करके।
ये है मेरा किनुआ राइस और ये रहा मेरा Fish curry. अब मैं खाऊंगी लंच। तो ये रहा मेरा लंच।
चलो मैं अपना लंच एंजॉय कर रही हूँ। आप लोग भी खाओ पियो मस्त रहो, आंटियाँ बनाओ, बहनें बनाओ और मेरे को बहुत सारा ढेर सारा प्यार दो। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए खुश रहो, बाय।